जब भी हम मार्केट में ढेर सारी मिठाइयाँ देखते हैं, हमारा मन ललचा ही जाता है कि अरे इतनी सारी मिठाइयाँ, आज ये भी खा ले, वो भी खा ले, लेकिन ये महंगी भी बहुत ज़्यादा होती है। आज मैं जब मार्केट गई तो मैंने ढेर सारी मिठाइयाँ देखी और मेरे मुंह में भी पानी आने लगा। मैंने सोचा कि ख़रीदूँगी तो बहुत महंगी पड़ेगी, इससे अच्छा है कि घर पर कम दामों में और कम समय में ये recipe मैं घर पर ही बना लूँगी, क्योंकि हलवाई वाले भैया ने मुझे एक बहुत ही बढ़िया सी recipe जो बता दी। ये recipe इतनी ज़्यादा आसान है कि आप घर पर कुछ ही समय में बनाकर तैयार कर सकते हो, ज़्यादा वक्त भी नहीं लगेगा और मेहमानों को भी खिलाओगे तो वो बहुत ही तारीफ़ करेंगे और पूछेंगे कि ये recipe आपने कहाँ से ली। तो झटपट से शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें एक कटोरी सूजी लेनी है। अगर मोटी वाली सूजी है तो आपको कुछ इस तरीके से मिक्सी जार में डालकर उसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। ये देखिए, ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, बस हल्का ही ग्राइंड करना है ताकि ये जो है थोड़ी दरदरी हो जाए। कुछ इस तरीके की ये जो सूजी है वो ही चाहिए, ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस recipe में, कुछ ही समय में ये recipe बनेगी। और यहाँ पर हमें लगभग दो से तीन चम्मच के करीब देसी घी का इस्तेमाल करना है और इस देसी घी को जो है हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। ये देखिए, और ये recipe झटपट बनकर तैयार हो जाएगी और बाहर की मिठाइयाँ भी इसके सामने फीकी लगने वाली है। यकीन मानिए, एक बार मेरे कहने पर ये वाली recipe ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। यहाँ पर मैंने लगभग दो चम्मच के करीब बेसन का इस्तेमाल किया है। ज़्यादा बेसन का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको आटा इस्तेमाल करने की ज़रूरत है और ना ही कोई एक्स्ट्रा चीज़ इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। अब इस बेसन को आपको क्या करना है कि इसे अच्छे से कुछ इस तरीके से स्पैचुला में घुमा लेना है। ये देखिए, और लगातार चलाते जाए ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने और ये बहुत ही अच्छे से स्मूदी सा लिक्विड वाला जो पेस्ट है, जो डो है, वो बनकर तैयार हो जाए। बेसन को हमने इसलिए डाला है ताकि बेसन जो है वो सूजी में अच्छे से बाइंड हो जाए और खाने में भी जो इसका फ्लेवर है वो बिल्कुल नेचुरल वाला आए। जब ये मिठाई बनकर तैयार होगी तो आपको यकीन ही नहीं होगा कि ये सूजी से बनी हुई मिठाई है, इतनी अच्छी मिठाई है। तो यहाँ पर अब हमने जो एक कटोरी सूजी को ग्राइंड किया था, बस उसको कुछ इस तरीके से बेसन में डाल देना है। पहले हमने बेसन को अच्छे से भून लिया था, इसी के बाद में हमने सूजी को जो है बेसन में मिला दिया और अब इनको जो है अच्छे से स्पैचुला की मदद से मिक्स करते रहना है ताकि सूजी भी अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, और सूजी को हमने पहले ही ग्राइंड कर लिया था तो ये बहुत ही अच्छे से इसमें बाइंड हो जाएगी। जैसे जैसे आप स्पैचुला चलाओगे वैसे वैसे ये बाइंड होती जाएगी। और यहाँ पर आपको एक काम और करना है, गैस की फ्लेम को ना ही ज़्यादा तेज़ करना है ना ही ज़्यादा कम करना है, नॉर्मल ही आंच पर आपको इसे रखना है। और इस तरीके से इस सूजी को जो है लगातार चलाते रहना है ताकि ये अच्छे से पककर तैयार हो जाए। और ये जो मिठाई है वो बिल्कुल दानेदार बनने वाली है और बहुत ही अच्छी सॉफ्टी बनने वाली है। मार्केट में आज जब मैं गई तो मेरे से रहा ही नहीं गया, फिर मैंने सोचा कि इतनी महँगी मिठाई ख़रीदने की क्या ज़रूरत है जब घर पर ही बहुत ही कम समय में कम दामों में ख़रीद कर बनाई जा सकती है। तो मैंने मिठाई वाले भैया से कुछ भी नहीं लिया, बस एक हल्की सी recipe पूछ ली थी जो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। बेसन और सूजी भून रहे हैं तब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये मेरा प्यारा सा वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। पिछला thanks जाता है हमारे वीडियो पर जिन्होंने कमेंट करा है उनको। सरिता बंसल जी को जाता है नोहर से और राकेश कुमार जी को जाता है कनाडा से, और वहीं पे यूपी से कमेंट किया है नेहा गुप्ता ने। तो आप भी प्यारे प्यारे से कमेंट कर दीजिए। और इसी के साथ में अब हमने इसमें डाल दी है मलाई। मलाई इसलिए डाली है ताकि इसका जो टेक्सचर है वो क्रीमी आए। और यहाँ पर हम दूध वगैरह किसी चीज़ का और एक्स्ट्रा इस्तेमाल नहीं करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पर ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, बस घर पर कुछ ही रखी चीज़ों से आज हम बहुत ही बढ़िया सी मिठाई तैयार करेंगे। बस आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि इसको लगातार चलाते रहना है ताकि ये मिठाई जो है वो बिल्कुल दानेदार बने। और साथ ही साथ जब आप मलाई डालो तो पहले मलाई को अच्छे से फेंट लेना है, यानी कि उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये जो मिठाई है वो बिल्कुल अच्छे से बने। अगर आप मलाई ऐसे ही डाल दोगे तो उसका जो स्मूदी पेस्ट है वो आपको नहीं दिखेगा और मिठाई के अंदर आपको हल्का फुल्का लम्स भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दो तीन चम्मच के लगभग Milk पाउडर का भी इस्तेमाल किया है और ये Milk पाउडर भी बहुत ही अच्छा लगेगा। Milk पाउडर भी हमारे घर पर आसानी से मिल ही जाता है। तो अब Milk पाउडर को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए लगातार आप स्पैचुला चलाओगे तो उससे क्या होगा कि ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और गैस की फ्लेम को जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि इसको नॉर्मल रखना है। और ये देखिए कुछ इस तरीके से ये दानेदार जो है वो बनकर तैयार हो गई है। और अब हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। और अब हमने ली है एक कटोरी चीनी और अब हम इसको डालेंगे एक पतीले में। आपको मेज़रमेंट के हिसाब से मैं बता दूं कि जितनी आपको सूजी लेनी है उतनी ही आपको चीनी भी लेनी है। और जितनी हमने चीनी ली है उसकी आधी कटोरी के करीब हमें पानी का इस्तेमाल करना है। ये देखिए पान जितनी चीनी लो उसका आधा ही पानी हमें इस्तेमाल करना है और अब करछी की मदद से इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है। और अब मैं डालूँगी इसमें एक इलायची और इसी के साथ में एक दो चीज़ें और ऐड करने वाली हूँ, वो पूरे तरीके से ऑप्शनल है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा केसर का इस्तेमाल किया है। केसर से भी अच्छी खुशबू आती है। अगर आपके घर में केसर नहीं है तो आप केसर को पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। और इसको लगातार कुछ इस तरीके से चलाते रहिए ताकि चाशनी का हमें पता चल सके। हालाँकि हमें दो तीन तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस हल्की चिपचिपी ही चाशनी बनानी है। तो इस वजह से अगर हम लगातार करछी चलाएंगे तो उससे आइडिया हो जाएगा कि हमारी ये जो चाशनी है वो कितनी परफेक्ट बनी है या फिर नहीं बनी। अगर ज़्यादा गाढ़ी चाशनी बन गई तो मिठाई जो है वो काफ़ी ज़्यादा कड़क हो जाएगी और उस वजह से हम उसका ना ही तो टेस्ट का पता चल पाएगा और ना ही उसको हम अच्छे से खा पाएंगे और काफ़ी ज़्यादा कड़क भी हो जाएगी। अगर हमें मिठाई को लंबे समय तक भी चलाना है तो हमें चाशनी का बहुत ही अच्छे से केयरफुली ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ये जो चाशनी है वो ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए अब आपको मैं बता देती हूँ कि हमें इसका जो मेज़रमेंट है या फिर हमें इसको पता कैसे चले कि ये चाशनी बनकर तैयार हो गई है। तो आपको कुछ इस तरीके से ये थोड़ा सा हाथ पर लेना है और इसको इस तरीके से चेक करना है। ये एक तार की तो बिल्कुल नहीं बनी है, बस हल्की हल्की उतर रही है, चिपक रही है। इसका मतलब कि ये चिपचिपी वाली जो चाशनी है वो बनकर तैयार हो गई है। एक तार से हल्की ही हमें कम चाहिए थी। तो इस तरीके से आप मेज़रमेंट कर सकते हो। अब फिर से आप गैस पर सूजी और बेसन को चढ़ा दीजिए और इस तरीके से ये जो चाशनी हमने डाली है इसको धीरे-धीरे अच्छे से मिक्स करते रहिए। ये देखिए, और इसको कुछ इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बाइंड हो जाएगी और ये हमारी दानेदार मिठाई जो है वो बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए आपको मैं एक चीज़ और बता देती हूँ कि अगर आपकी जो चाशनी है वो हल्की सी अगर टाइट भी हो गई है, अगर आपकी मिठाई टाइट हो गई है तो उसमें आप एक चीज़ कर सकते हैं कि उसमें हल्का सा पानी, नॉर्मल पानी जो होता है ना, बस वही आप इसमें ऐड कर दीजिए और फिर हल्का सा गैस पर चढ़ा लीजिए या उसको पका लीजिए। उससे क्या होगा कि आपकी जो टाइट चाशनी है, जो मिठाई टाइट हो गई है वो थोड़ी नॉर्मल हो जाएगी और उससे आपकी मिठाई भी ज़्यादा गड़बड़ नहीं होगी। अगर आप लेकिन परफेक्ट तरीके से बनाओगे तो वो बहुत ही अच्छी रहेगी। और ये देखिए हमारी ये जो मिठाई है वो परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो गई है। लेकिन इसको थोड़ा सा और शाइनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा चम्मच के लगभग देसी घी का इस्तेमाल कर लिया है। इससे क्या होगा कि इसमें शाइन भी आएगी और थोड़ा सा और टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पर ये स्मूदी पेस्ट हमारा ये जो मिश्रण है वो मिठाई का बनकर तैयार हो गया है। गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब हमें एक ट्रे चाहिए जिसमें हम इसको अच्छे से सेट होने के लिए रखेंगे। बस उस पर मुझे थोड़ा सा देसी घी लगाना है और हाथ की मदद से अच्छे से फैला देना है। जितनी दूर में हमारी मिठाई आएगी बस उतनी ही देर में दूर में हम ये लगाएंगे। और इसके बाद में ये सारा जो मिश्रण है, जो मिठाई का डो जो हमने तैयार किया है, उसको कुछ इस तरीके से आप प्लेट में डाल देंगे। और प्लेट में डालने के बाद में जो शेप आप इसको देना चाहें, पहले तो इसको अच्छे से सेट होने के लिए रखना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। ज़्यादा देर भी नहीं रखना है, बस आप देखोगे कि 10 मिनट में ये अच्छे से सेट होकर तैयार हो जाएगी। और अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी डेकोरेशन कर देते हैं, थोड़ा सा इसको डेकोरेट कर देते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़े से जो है ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे थे छोटे-छोटे, इसको कुछ इस तरीके से फैला देंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी, दिखने में भी इसको काफ़ी अच्छी लगेगी और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। हलवाई लोग यही तो करते हैं, मिठाई को बहुत ही सुंदर से तैयार कर देते हैं, जैसे देखने वाले का मन करे कि भाई इसको अभी खा ले। अब आपका भी मन कर रहा होगा क्योंकि ये दिखने में इतनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। इसी के साथ में आप थोड़ा सा केसर और ऐड कर दीजिए, केसर से भी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी, दिखने में भी इसका टेक्सचर अच्छा आएगा और खाने में भी बहुत ही अच्छी लगेगी। लगभग 10 मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से सेट भी हो गई है। अब आप देख सकते हैं कि मैं इसको कितनी ईजीली और आराम से काट रही हूँ और बहुत ही अच्छे से कट कर तैयार भी हो गई है। अब इसको जो चाहे शेप आप दे सकते हैं। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी ये मिठाई बनकर तैयार हो गई है। मुझे तो ये बहुत ही अच्छी लगी। आप लोगों को आज की ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो मैं चलती हूँ अपनी बेटी को खिलाने के लिए। उसका रिएक्शन तो बहुत ही अच्छा था, उसे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगी। आप लोगों को आज की recipe कैसी लगी कमेंट करना और साथ ही साथ ये ज़रूर बताना कि आप मेरा ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ताकि मैं आपका thanks कर सकूँ। Bye bye friends.